हे डियर स्टूडेंट, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel biharboard study पे। जी हाँ दोस्तों, यानी आज के क्लास में हम लोग कवर करेंगे इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2024, यानी 2024 के एग्जाम के लिए 12th Political Science का चैप्टर 2 को हम लोग कवर करेंगे, जिसका नाम क्या है, दो ध्रुवीयता का अंत। यानी इस अध्याय में हम लोग VVI short and long question को कवर करेंगे, यानी Subjective Question को आपको यानी कवर कराना जा रहा है। स्पेशल 2024 के एग्जाम के लिए हम लोग इसको तैयार किया, जिसमें कई अनुभवी शिक्षकों द्वारा मिलकर तैयार किया है, जिसको कई सालों का पढ़ाने का एक्सपीरियंस, जो अपने एक्सपीरियंस से इन सभी क्वेश्चन को यानी कलेक्ट किया है, जो आने वाले 2024 के एग्जाम के लिए आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। ठीक है, बस आपका जो एग्जाम में पूछा जाएगा उन्हीं क्वेश्चन को हम लोग इंक्लूड किए हैं इस अध्याय में। तो बिल्कुल आपको लास्ट तक यानी बने रहना है और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को भी जो इससे हेल्प हो पाएंगे। ठीक है, बहुत सरल भाषा में आपको समझाया जाएगा, क्योंकि यहाँ आपको लगभग 70 से 80% आपको क्लास में ही जो है याद हो जाएंगे। ठीक है, तो सब बच्चे एक बार आप लोग लाइक कर देंगे, जो बच्चे नए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उससे पहले आपको बता दें कि चैप्टर 1 को भी हम लोग जो है बिल्कुल कवर कर लिए हैं, तो आप लोग नहीं देखें तो चैनल विजिट कीजिए, चैप्टर 1 को भी आप लोग जाकर के देख सकते हैं। पहले इसका Subjective Question को हम लोग कवर किया, उसके बाद इसका ऑब्जेक्टिव को, जैसे कि पहले किया उसी तरह सेम आपको इस अध्याय में भी देखने को मिलेंगे। पहले हम लोग सब्जेक्टिव को कवर करेंगे, उसके बाद इसका ऑब्जेक्टिव जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण होगा उनको भी जो है हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए गाइस सो शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा मोटिवेशनल क्विज के साथ यानी कवर करते हैं। संघर्ष नहीं तकलीफ नहीं खाक मजा है जीने में, संघर्ष नहीं तकलीफ नहीं खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगे तो सीने में। ठीक है, तो बस इससे पहले आपको एक हम और एक छोटा सा मोटिवेशनल क्विज क्या है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि देखिए आप लोग का एग्जाम जो है बहुत करीब आ रहा है, तो ऐसे में आप लोग बहुत सारे बच्चे डिमोटिवेट हो जाते हैं कि सर हम लोग का जो है स्टडी में बिल्कुल नियंत्रण जो हम लोग का तैयारी नहीं हो पा रहा है। तो जिसका रीजन क्या है कि आप जो है मतलब कुछ ज्यादा सोच लेते हैं या कुछ ज्यादा आप टेंशन ले लेते हैं इसको लेकर के, स्टडी को लेकर के, तो उस तरह का आप लोग को नहीं करना है। तो चलिए गाइस हम लोग शुरू करते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन आ गया है। ठीक है, चलिए फिर बात बात करते हैं क्लास के एंड में। तो देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन आपका कहलाता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था क्या थी, यानी जब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो है सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था पर यानी कैसा था, इसके बारे में आपको बताएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका फर्स्ट क्या था। फर्स्ट इसका पॉइंट की बात करते हैं, सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था अमेरिकी के अलावा विश्व के अन्य देशों के अन्य देशों से यानी अच्छा था। देखिए वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अर्थव्यवस्था किसका है, यानी अमेरिका का। अमेरिका के बाद जो है दूसरा स्थान पर किसका है, यानी सोवियत संघ का आता था। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट इसका क्या है कि सोवियत संघ की संरचना प्रणाली विकसित थी, यानी सोवियत संघ का जो संरचना प्रणाली जो था यानी विकसित था, उसके पास विशाल ऊर्जा संसाधन तथा जिसमें खनिज, तेल, लोहा, इस्पात तथा मशीनरी उत्पादन शामिल था, तो जिसके रीजन से उसका भी अर्थव्यवस्था जो इन सभी चीजों से बहुत ज्यादा मजबूत था। ठीक है, सोवियत संघ का क्या था, यानी ऊर्जा था, ठीक है, तेल कारखाना, फैक्ट्री वगैरह सारा बहुत तरह का, यानी इसके पास रासायनिक हथियार वगैरह बहुत तरह का था, जिसके रीजन से इसके बाद जो है क्या था, यानी अर्थव्यवस्था मजबूत था इसका। चलिए आगे हम लोग देखेंगे इसका तीसरा पॉइंट क्या है, सोवियत संघ सुदूर क्षेत्र भी यानी आवागमन की व्यवस्थित और विस्तृत प्रणाली से जुड़े थे, जिससे आर्थिक महत्व की वस्तु के आदान प्रदान की सुविधा भी थी, ठीक है। कहाँ? सोवियत संघ का। चलिए आगे चौथा पॉइंट इसका क्या है कि सोवियत संघ के का घरेलू उपभोक्ता उद्योग भी बहुत उन्नत था, यानी घरेलू उपभोक्ता भी और उद्योग सब में मतलब क्या उन्नत था, बहुत ज्यादा मतलब वस्तुओं का निर्माण करते थे, ठीक है। तो ये सारा भी जो है मतलब क्या है, यानी सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने का कारण बना कौन, यानी वहाँ के जो उसका लोकल यानी जो उपभोक्ता और उद्योग भी जो है बहुत क्या था, उन्नति कर रहा था, ठीक है। यहाँ भी सभी वस्तुओं का उत्पादन होता था, ठीक है। आगे देखेंगे हम लोग पांचवा पॉइंट क्या है, सरकार ने सभी नागरिकों के लिए एक न्यूनतम जीवन स्तर सुनिश्चित कर दिया था। जो सरकार के द्वारा एक न्यूनतम जीवन स्तर सुनिश्चित कर दिया था, ठीक है। कहाँ पर? सोवियत संघ का, सोवियत संघ में, ठीक है। कई चीजों की रियायती दर भी दी जाती थी। उसके बाद क्या छठा पॉइंट इसका क्या था, बेरोजगारी नहीं थी, वहां की बेरोजगारी नहीं था। कहाँ पर? यानी सोवियत संघ में बेरोजगारी नहीं था। संपत्ति और भूमि पर राज्य का स्वामित्व था, किसका? यानी राज्य का स्वामित्व था और वही नियंत्रण भी करता था, ठीक है। जो राज्य भी सभी चीजों पर क्या नियंत्रण किसका होता था, राज्य का ही होता था। तो जिसके रीजन से क्या था, यानी सोवियत संघ का अर्थव्यवस्था काफी मजबूत था, ठीक है। आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या कहलाता है कि शॉक थेरेपी का प्रमुख परिणाम को इंगित कीजिए। देखिए शॉक थेरेपी का बहुत सारे प्रमुख इसका परिणाम है जो हम लोग पॉइंट वाइज बात करेंगे। चलिए सबसे पहले इसका दूसरा क्वेश्चन में सबसे पहला पॉइंट की अगर बात करते हैं तो इसका क्या पहला पॉइंट, शॉक थेरेपी का परिणाम अच्छा नहीं हुआ है, ठीक है। वादों की उपेक्षा की गई और जनता को बर्बाद में डाल दिया गया, यानी जो है जो वादा किया गया था जनता से, वो जनता से मतलब क्या क्या इग्नोर कर दिया, उस चीजों पर ध्यान नहीं दिया और वो जनता क्या हो गया, यानी बर्बाद हो गया उसके रीजन से, ठीक है। शॉक थेरेपी का ये परिणाम के बारे में बता रहे हैं फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या था इसमें, संपूर्ण रूस राज्य औद्योगिक ढांचा यानी चरमरा गया, लगभग सभी उद्योग निजी हाथों के बेच दिया गया, यानी संपूर्ण रूस यानी राज्य जो औद्योगिक ढांचा था, यानी क्या था वो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफी मतलब अग्रसर थे, और ये जो क्या था यानी ये जो है लगभग सभी उद्योग निजी हाथों में को यानी बेच दिया गया था, यानी ठीक है बड़े बड़े कंपनियों को जो है सारा चीज जो है बेच दिया, ठीक है। जो इस नीति के संचालन से सरकार ना कर, करके बाजार की शक्तियां कर रही थी, यानी बाजार को जो है मतलब क्या इसको यानी बड़े बड़े कंपनी को जो है सारा चीज जो है बेच दिया, ठीक है। तो ये सारा आपको नियंत्रण करेगा, किसका हाथ में होगा, ये सब जो होगा यानी कंपनी के पास होगा, ठीक है, जो निजी कंपनी होगा। अब तीसरा पॉइंट क्या है, इसलिए उद्योगों की बर्बादी हुई और इसे इतिहास की सबसे बड़ा यानी गराज सेल के नाम से जाना गया। किसान किस नाम से जाना गया, यानी गराज सेल के नाम से इसको जाना गया। काफी यानी उद्योगों की बर्बादी हुआ, ठीक है। और इसमें जो इसके अंतर्गत उद्योग की कीमत कम लगाई गई, यानी उद्योग जो बेचा जाता था वो बहुत कम कीमत में जो है मतलब लगाई और उन्हें बेदाम बेचा गया, ठीक है। जो उसका रियल दाम होना चाहिए उस दाम में ना दे करके यानी कम कीमत पर उसको जो है बेचना पड़ा, ठीक है। तो ये सब जो है निजी कंपनी खरीदता था, जिसके रीजन से इसका परिणाम हुआ, ठीक है। शॉक थेरेपी का ये सारा परिणाम बता रहा है। चौथा पॉइंट क्या है इसका, ये खरीद खरीद कालाबाजारी द्वारा की गई, क्योंकि जनता से अपना अधिकार पत्र उनको बेच दिया था, ठीक है। ये सारा तो किसको यानी कंपनी को बेच दिया था, इसका पास कोई अधिकार नहीं था, यानी जो मतलब मोल जो जिस उसके द्वारा जो यानी मोल तय किया जाएगा उतना ही में ही उसको बेचना पड़ेगा। तो जिसके रीजन से जो है ये कालाबाजारी यानी शुरू हो गया था और ये जनता के हाथ में न था ना, सरकार सरकार के भी हाथ में न था ना, क्योंकि सरकार जो है किसके पास बेच दिया था, ये जो है मतलब कंपनी बड़े बड़े कंपनी के पास बेच दिया था, और वो कंपनी जो जो है, जो यानी मतलब उसका रेट निकालता था वो किसी वस्तु का, तो उतना ही में उसको देना पड़ेगा, ठीक है, अन्यथा उससे आगे आप नहीं बेच सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये जो है मतलब कालाबाजारी क्योंकि जनता ने अपना अधिकार पत्र है इसको बेच दिया था। उसका पांचवा पॉइंट क्या था, रूसी मुद्रा रूबल के मूल्य अजीब ढंग से भारी गिरावट आ गया। जो रूस का मुद्रा था क्या रूबल, तो उसमें क्या भारी गिरावट भी देख, देखने को मिला। छठा पॉइंट इसका क्या था कि मुद्रा स्फीति में इतनी अधिक वृद्धि हुई कि लोगों की जमा पूंजी भी समाप्त हो गई, ठीक है, ये छठा पॉइंट था इसका। चौथा पॉइंट भी क्लियर हो गया, पांचवा पॉइंट भी क्लियर, छठा पॉइंट भी क्लियर कर दिया इसका। चलिए अब देखते हैं हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन आपके समक्ष में आपके स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मिखाइल गोर्बाचोव के काल में सोवियत संघ में घटनाओं का वर्णन कीजिए। देखिए मिखाइल गोर्बाचोव के काल में सोवियत संघ, संघ में घटनाओं का वर्णन करेंगे, इस, इस काल, इसके काल में क्या-क्या घटनाएं हुई है सोवियत संघ में, ठीक है, तो इन सभी चीजों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन में पहला पॉइंट इसका बात करते हैं। पहला पॉइंट क्या है कि 1980 के दशक के मध्य में सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव गोर्बाचोव बने। 1980 के दशक में कौन बना, यानी महासचिव कौन बना, गोर्बाचोव बना, ठीक है। ये मेन पॉइंट है, ये नोट करने वाला पॉइंट है, इसलिए हम आपको सभी बच्चों को कहेंगे कि ये जितने सारे क्वेश्चन है ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग हो सके तो आप लोग कलम और कॉपी के साथ बैठे इसको सभी को नोट कर लीजिएगा तो बेहतर रहेगा, ठीक है। तो मेन पॉइंट आपको यहाँ बता रहे हैं कि पॉइंट नोट करने वाली बात है, ये कब बना था, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में बना था, कौन, गोर्बाचोव, कहाँ का, सोवियत संघ के, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बना, ठीक है। और वे सोवियत संघ में पश्चिमी के समान सूचना और प्रौद्योगिकी का विकास करना चाहते थे, यानी जो पश्चिमी यूरोप थे, पश्चिमी यूरोप में जिस तरह का मतलब टेक्नोलॉजी, जिस तरह का वहाँ के देश जो है मतलब ज्यादा मतलब उन्नति कर रहा था, उसी तरह सेम टू सेम हूबहू यानी कौन, जो कौन मतलब मिखाइल गोर्बाचोव जो है लाना चाहता था, किसको, यानी सोवियत संघ को, ठीक है। तो ये पूरा यानी टेक्नोलॉजी को यानी काफी मतलब विकसित करना चाहता था टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, हर तरह के मतलब इसमें जो है काफी विकसित करने के इसमें सोच में थे कौन, मिखाइल गोर्बाचोव। दूसरा पॉइंट इसका क्या है, इसके लिए गोर्बाचोव ने पश्चिम के देशों के साथ संबंधों को सामान्य बनाने का, सोवियत संघ को लोकतांत्रिक रूप में देने और वहां के सुधार करने का फैसला किया, परंतु इसका परिणाम अच्छा नहीं हुआ। ये जो है क्या है नहीं, गोर्बाचोव जो चाहते थे कि उन सभी देशों से जो पश्चिमी यूरोप में जितने सारे देश थे उससे अच्छा मेरा दोस्ती हो और वहाँ क्या से संबंध हो, ठीक है, सामान्य संबंध बने रहे, किसी प्रकार का यानी उससे जो है मतलब ये नहीं हो लड़ाई झगड़ा या युद्ध की ऐसा कोई स्थिति ना हो, ठीक है, उसके साथ मतलब सामान्य संबंध बना बनाए रखने का यानी काम कर रहा था कौन, गोर्बाचोव। लेकिन इसका जस्ट उल्टा ऑपोजिट हो गया, कुछ अच्छा नहीं हुआ, ठीक है। तीसरा पॉइंट इसका क्या हुआ कि पूर्वी यूरोप के देश श्वेत खेमे के हिस्से में थे, जो जितने सारे यानी पूर्वी यूरोप के देश थे वो सभी किसके अंदर था, सोवियत संघ के हस्तक्षेप के अंतर्गत था। सब सबका यानी कौन था, यानी सबको मदद कौन करता था, जो है सोवियत संघ करते थे। जितने सारे पूर्वी यूरोप के देश थे सभी को जो है सोवियत संघ के द्वारा जो इसमें जो है मतलब इसका मदद किया जाता था, ठीक है, किसके द्वारा, यानी सोवियत संघ के द्वारा। तो ये किसके अधीन में था, ये सारा सोवियत संघ के ही अधीन में थे। इन देशों की जनता ने अपनी सरकार और सोवियत संघ मतलब सोवियत नियंत्रण का विरोध शुरू कर दिया, ठीक है। जब क्या होने लगा, जब पूर्वी यूरोप के देशों ने यानी किसका, यानी पूर्वी देशों में जितने सारे देश थे ये सब जो है किसके विरुद्ध में, जो अपना जो अपने देश के नेताओं और किसके सोवियत संघ का जो मतलब सोवियत संघ के विरोध में यानी काफ़ी आंदोलन चलाना शुरू कर दिया था, ठीक है? जिसमें गोर्बाचोव ने इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं किया। फलस्वरूप पूर्वी यूरोप की साम्यवाद सरकार सरकार एका, एक के बाद एक गिर गई। यह देखिए, सबसे पहला पॉइंट क्या था कि आपको हम बता दिए कि जो मिखाइल गोर्बाचोव जो थे, ये चाहते थे कि हम पश्चिमी यूरोप के देशों के जैसा अपना देश को हम विकसित करें, लेकिन इसका कुछ ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला, ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो जितने सारे पूर्वी में देश थे, वो देखा कि अरे पश्चिमी देश जो हम लोग से ज़्यादा ही डेवलप कर रहे हैं तो वहाँ के जो जितने सारे पूर्वी पूर्वी यूरोप में जितने सारे देश थे, वो सब जो है अपने सरकार के विरुद्ध में और जो सोवियत संघ के अधीन में, सोवियत संघ के अधीन में जितने सारे देश थे, वो सब जो है सोवियत संघ के खिलाफ और किसके साथ मतलब अपने देश के नेताओं के खिलाफ में जो ये विरुद्ध करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो इसमें जो है क्या हुआ था, यानी गोर्बाचोव इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं किया। फलस्वरूप यूरो, पूर्वी यूरोप के साम्यवाद सरकार है एक के बाद एक क्या हो गया, गिरता चले गया, ठीक है। जबकि उसको करना चाहिए क्योंकि इसी के अधीन में ही था, जितने सारे पूर्वी यूरोप के देश थे सब किसके, यानी मिखाइल गोर्बाचोव के ही अधीन में थे, ठीक है। तो इसको मतलब कुछ टिप्पण टिप्पण टिप्पे टप्पा नहीं करना चाहिए था, लेकिन कुछ ऐसा कुछ नहीं किया, ठीक है। अब बात करते हैं चौथा पॉइंट, सोवियत संघ के सोवियत संघ के अंदर भी संकट गहरा रहा था, यानी अब सोवियत संघ के अंदर भारी संकट आ गया, इससे सोवियत संघ के विघटन की तेजी मतलब विघटन गति तेज हो गई, ठीक है। अब वहाँ के लोग भी, यानी सोवियत संघ में जितने सारे लोग थे वहाँ के भी लोग जो है सोवियत संघ के सोवियत संघ के जो सरकार थे यानी मिखाइल गोर्बाचोव, उसके विरुद्ध में भी जो है आंदोलन करना शुरू कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, पांचवा पॉइंट क्या था, गोर्बाचोव ने देश के अंदर आर्थिक राजनीतिक सुधार और लोकतांत्रिक की नीति चलाई। क्या चलाया गोर्बाचोव ने? देश के अंदर आर्थिक राजनीतिक और सुधार और लोकतांत्रिक की नीति चलाई। इन सुधार नीतियों का कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं द्वारा विरोध किया गया, ठीक है। सब जो है वहां के जो अपोजिशन पार्टी थे वो सब पार्टी जो है मिलकर के यानी किसके अगेंस्ट में विरोध करने लगा, यानी जो है अगेंस्ट में, यानी गोर्बाचोव के अगेंस्ट में सबको रोड पे आ गया और काफी मतलब इसका विरोध जताया, और जिसके रीजन से जो है काफी यानी विघटन होना धीरे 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 किसका यानी सोवियत संघ का होने लगा, ठीक है। तो ये तो आपको यानी किसके बारे में बता रहे थे, आपको यानी परिणाम बता रहे थे। किसका परिणाम बता रहे थे, यानी मिखाइल गोर्बाचोव में काल में सोवियत संघ की जो क्या क्या घटना हुआ था उन सभी घटनाओं के बारे में अभी हम आपको बताएं। अब चलते हैं हम लोग छठा पॉइंट, जो मतलब सॉरी चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कहलाता है कि किन किन बातों के कारण गोर्बाचोव सोवियत संघ में सुधार के लिए यानी बाध्य हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप लोगों को ऊपर वाला समझ में आ गया तो ये वाला क्वेश्चन आपसे बहुत इजी तरीके से जो है लड्डू प्रश्न है, ये आपसे बहुत जल्दी सॉल्व हो जाने वाला है। तो देखिए ये जो है किन किन बातों के कारण जो है गोरवा मिखाइल गोर्बाचोव जो थे यानी सोवियत संघ के अंदर यानी सुधार करना चाहते थे। पहला पॉइंट की बात करें तो देखिए सोवियत संघ ने अपने संसाधनों का अधिकांश अंश परमाणु हथियार और सैन्य समाजों सामान पर व्यय किया था, यानी खर्च कर दिया था। किस पर? सैन्य सैन्य पर और परमाणु हथियार पर जो है सोवियत संघ ने अपना सारा पैसा जो है क्या इन्वेस्ट कर दिया था। उसने अपने संसाधन पूर्वी यूरोप के अपने पिछलुगन देशों के विकसित पर भी खर्च कर मतलब खर्च किए ताकि वह श्वेत नियंत्रण में बने रहें। यानी श्वेत नियंत्रण यानी श्वेत संघ के अंदर जो जितने सारे पूर्वी पूर्वी यूरोप के जितने सारे देश थे, उन सभी देशों जो यानी विकासशील श्रेणी में था, जो मतलब बहुत यानी निचले स्तर पे थे, उन सभी को जो है आर्थिक मदद करते थे, आर्थिक सहायता करते थे। कौन? यानी श्वेत संघ के द्वारा जो है आर्थिक मदद किया जाता था। पहला तो क्या था कि देखिए, पहला जो यहाँ क्या था इसका सुधार करने का, मिखाइल गोर्बाचोव जो है सुधार करने के लिए इतना क्यों प्रयास कर रहा था? पहला रीजन क्या था कि वो श्वेत संघ के सैन्य पर, परमाणु हथियार वगैरह सारा जितने सारा चीज पर था उसमें जो है पैसा बहुत ज्यादा इन्वेस्ट कर दिया था। दूसरा इसका कारण था, दूसरा कारण ये क्या, क्या था कि जो है मतलब यानी जितने पूर्वी यूरोप के जितने सारे देश थे सभी को जो है आर्थिक मदद कर दिया था, भारी मतलब पैसा रकम यानी सभी देशों को देते थे, ठीक है। जो पिछलुगल देश थे यानी पिछलग्गू देशों के विकास पर भी ये खर्च कर दिए थे। कौन? यानी श्वेत संघ। इससे श्वेत संघ पर गहरा आर्थिक दबाव बना, यानी सब रुपया अब सारा खर्च हो गया तो इससे क्या होगा कि आर्थिक आर्थिक स्थिति खराब होगा ही, ये जाहिर सी बात है। कालांतर में श्वेत व्यवस्था इसका प्रबंध नहीं कर सकी, यानी इस, इसका जो है प्रबंध नहीं कर सका और इसी के साथ श्वेत श्वेत संघ के आम नागरिकों की जानकारी बढ़ी, यानी उसको जानकारी हुआ बढ़ी और आभास हुआ कि वो पश्चिमी देशों की तुलना में पिछड़े पिछड़ चुके हैं। मतलब वहाँ के जो जो मतलब श्वेत संघ के जितने सारे मतलब पूर्वी यूरोप के देश थे वो सब जो है क्या होने लगा कि अरे हम लोग तो काफी यानी पश्चिमी पश्चिमी यूरोप के देशों के मुकाबले में हम लोग तो काफी पीछे चल रहे हैं। तो वहाँ के लोगों को भी आकर मतलब काफी यानी आक्रोश आया, गुस्सा आया, ठीक है। इससे लोगों के मनोवैज्ञानिक रूप से धक्का लगा, जिसके रीजन से क्या हुआ, सोवियत संघ के प्रशासनिक और राजनीतिक रूप से गति मतलब गतिरुद्ध हो चुका था। सोवियत संघ संघ पर यानी कम्युनिस्ट पार्टी 1917 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक शासन किया और यह पार्टी जनता के प्रति जवाबदेह नहीं थी। यह कोई भी जनता के प्रति किसी प्रकार का जवाबदेह नहीं था इसके पास कि आप जवाब दे तो दे क्या, आप जनता सवाल कर रहा है कि आखिर हम लोग पीछे क्यों हैं। मेरे जो साथ के देश, जो पश्चिमी यूरोप के जितने सारे देश हैं वो लोग सभी विकसित की ओर जा रहा है, लेकिन हम लोग जो क्यों आखिर मतलब इस तरह इतना पीछे क्यों, ऐसा हम लोग का स्थिति क्यों ऐसा हुआ, तो ये अब जो सरकार के पास किसी प्रकार का कोई जवाब नहीं। गतिरोध प्रशासन पर भारी भ्रष्टाचार, अपनी गलतियों को सुधारने में व्यवस्था की अक्षमता, शासन में शासन में ज्यादा खुलापन लाने के लिए प्रति अनिश्चित और देश की विशालता के बावजूद सत्ता का केंद्रित होना, इन सभी तत्वों के कारण आम जनता अलग थलग हो गए। और सभी इससे भी बुरी बात यह थी कि पार्टी के अधिकारियों को आम नागरिकों से ज्यादा विशेषाधिकार मिले हुए थे। इससे लोगों के सत्ता में प्रति मोह भंग हुआ और और सरकार का जनाधार खिसकता चला गया, ठीक है। तो ये जो था यानी सबसे बड़ा इसका मेन पॉइंट जो था, तो आपको बता दिए दो पॉइंट क्या था इसका, दो पॉइंट एक तो था पहला के वहाँ के जो सैन्य और परमाणु हथियार वगैरह पर जो है मतलब सोवियत संघ काफी रुपया इन्वेस्ट कर दिया था। दूसरा क्या था कि जो पिछड़े हुए देश थे, जो यूरोपीय पूर्वी यूरोप में जितने सारे पिछड़े हुए देश थे सबको जो है यह आर्थिक सहायता किया था, जिसके रीजन से जो है मतलब आर्थिक स्थिति खराब हो गया था किसका, सोवियत संघ का, ठीक है। ये तो सारा चीज आपको बता ही दिए। चलिए इसको नोट कर लीजिएगा, ये काफी महत्व पॉइंट था आपके लिए और ये एमबीबी क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है, एमबीबी क्वेश्चन है ये, क्योंकि most very very important question था आपके लिए, तो इस सारे क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लीजिएगा। चलिए आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव।
शक्ति संतुलन से आप क्या समझते हैं? तो देखिए हम लोग चलते शक्ति संतुलन की बात करते हैं। देखिए शक्ति शक्ति संतुलन राष्ट्रों के एक समूह जो आपस में निकट पड़ोसी के बीच एक विशिष्ट प्रकार की व्यवस्था की स्थापना है। इस व्यवस्था में राष्ट्रों के बीच इस तरह के आपसी संबंध तैयार किए जाते हैं। यानी शक्ति संतुलन का मतलब यह है कि आपसी भाईचारा यानी सबको एकत्रित यानी एक साथ लेकर चलने का यही जो है क्या एक शक्ति संतुलन है। इससे शक्ति संतुलन यह है कि अगर शक्ति संतुलन जो करता क्या है, इसका कार्य की अगर बात करें तो शक्ति संतुलन क्या होता है कि यानी सबको समान शक्ति होना चाहिए, ठीक है। सिर्फ पैसा के मामले में नहीं कह रहे हम, समान शक्ति यानी पावर के मामले में। अगर परमाणु हथियार इसके पास है तो सभी देशों के पास परमाणु हथियार होना चाहिए, ठीक है। नहीं तो अगर जो अगर आगे बढ़ जाएगा तो वो क्या होगा कि अपने से नीचे के देशों पर वो क्या करेगा, अधिकार जमाने लगेगा। तो यही जो है शक्ति संतुलन का कार्य है, जो अपने से आगे किसी को ना बढ़ने दे, ठीक है। यानी मतलब सबको समान नजरिया से चले, सब कुछ समान चले, ठीक है। इस यही जो है क्या है शक्ति संतुलन है, जो जो किसी भी एक राष्ट्र को इतना शक्तिशाली बनने से रोकते हैं कि वह अपनी इच्छा को दूसरों पर लाद सके और शक्ति संतुलन की व्यवस्था का लक्ष्य संबंधों में शांति बनाए रखना तथा राष्ट्रों के राष्ट्रों के समूह में किसी एक राष्ट्र को अधिक शक्तिशाली बनने के बन, यानी बनने को इसलिए रोकना ताकि वह बड़ी शक्ति का प्रयोग युद्ध की दिशा में ना करे, ठीक है। अगर मान लो अगर कोई देश अगर खूब काफी शक्तिशाली बन गया, परमाणु हथियार वगैरह डिजिटल हो जाएगा, तो सभी जो है उससे निचले स्तर में जितने सारे देशों का सबको धमकाएगा। इससे पहले हम लोग बात करते हैं क्या, जब हम लोग के पास परमाणु हथियार नहीं था अपना भारत के पास, तो हम लोग को जो है कोई भी जो देश आते थे और धमका चमका करके चले जाते थे। जब एपीजे अब्दुल कलाम मिसाइल मैन जो थे, जो हमें यहाँ पर बहुत गर्व है, ऐसे सत सत नमन ऐसे व्यक्ति को जो हम लोग को पावरफुल बनाया, जब देखा कि परमाणु बम हम लोग के पास आ गया, तब जो है सब जो क्या हो गया, शांत हो गया कि बाप रे अब जो है इसके इसको जो हम लोग डांट नहीं सकते हैं, ठीक है, आप कमजोर नहीं रहा, क्योंकि इसके बाद भी जो है परमाणु हथियार है, नहीं तो वो भी मेरे ऊपर इसका उपयोग कर सकता है। तब जो है यानी अदर कंट्री जो है डरने लगा अपने से, ठीक है। तो ये थोड़ा ये था आपको बता दिए कि जो अगर कम यानी कोई भी जो है आगे ना बढ़े, ठीक है, जो समान शक्ति में रहे। अब बात करते हैं छठा पॉइंट, छठा नंबर क्वेश्चन, ग्लानास्ट वो पेरिस्ट्रिका का अर्थ बताइए, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बात करते देखिए, मार्च 1985 में सोवियत संघ में गोर्बाचोव का नेतृत्व स्थापित हुआ था, ठीक है। तो बता दिया आपको कि 1980 के दशक में ही हुआ था, यानी इसका अगर करेक्ट बोले तो 1985 में, ये नोट करने वाली बात है, ठीक है। चलिए, उन्होंने अपना नया सोच प्रस्तुत किया। कौन? जो मिखाइल गोर्बाचोव जो थे वो अपना नया सोच प्रस्तुत किया। उन्होंने लोगों की स्वतंत्रता बहाल की तथा अर्थव्यवस्था का नवनिर्माण किया। ग्लानिस्ट का अर्थ होता है खुलेपन की नीतियां, यानी खुले, पूरा खुलेपन की नीतियां, और पेरिस्टाई का अर्थ होता है मतलब आर्थिक नवनिर्माण करो, यानी इसका मतलब क्या है, यानी खुलेपन से यानी आर्थिक नवनिर्माण करो, यानी आर्थिक मतलब प्रगति करो, ठीक है। ये कौन किसका यानी सोचता है, ये मिखाइल गोर्बाचोव का। ये तो दो आपको बता दिए, यहाँ मेन पॉइंट जो नोट करने वाली बात है, ग्लानिस्ट का अर्थ, ठीक है, यानी ग्लासनास्ट का अर्थ जो होता है खुलेपन की नीतियां। दूसरा पॉइंट क्या है इसका, यहाँ इसको पहले हम अलग कलर से इसको जो है हम लोग आपको चिन्हित कर देते हैं। दूसरा पॉइंट इसका क्या है, पेरिस्ट्राइका, इसका अर्थ क्या होता है? आर्थिक नवनिर्माण, ये पॉइंट याद रखिएगा। और इसका ग्लानिस्ट का अर्थ जो होता है खुलेपन की नीतियां, ये दोनों पॉइंट महत्वपूर्ण है। इस प्रकार लेनिन के समय से चली आ चली आ रही है व्यवस्था समाप्त हुई, जिसमें लोगों को मुंह को बाधिर पशुओं की तरह बना दिया गया तथा निजी अर्थव्यवस्था पूर्णतः उन्मूलित की गई। यानी जितने सारे निजी अर्थव्यवस्था, निजी जो कंपनी वगैरह सारा था, इसको जो सारा जो उन्मूलित किया गया था। गोर्बाचोव की दृष्टि में गिरते हुए समाजवादी राज्य को बचाने का यही एक रास्ता अपनाया। कौन? जो है मिखाइल गोर्बाचोव। चलिए आगे देखते हैं हम लोग सातवां नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे, जो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो एम वी वी आई इसको कहेंगे हम लोग ये क्वेश्चन को, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है कि सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ। पहला क्वेश्चन यह था क्या सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ, अपने उत्तर के समर्थन में किन्हीं दो तर्कों को प्रस्तुत करें। तो हम पहला क्या है, सोवियत संगठन के विघटन के निम्न कारण बताए जा सकते हैं। पहला इसका कारण क्या होगा, स्टालिनवादी व्यवस्था की विफलता, पहला पॉइंट। दूसरा इसका आर्थिक असंतोष, यानी आर्थिक जो है स्थिति सही नहीं था, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या, सेवक तंत्रीय भ्रष्टाचार, ये जो था ये भी पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। चौथा पॉइंट था योग्य नेतृत्व का अभाव, ठीक है, योग्य नेतृत्व का अभाव, नस्लीय राष्ट्रवाद का उदय, चौथा पॉइंट। छठा पॉइंट था इसका क्या, जो मानव पूंजी की हानि। और पांच सातवां पॉइंट क्या था, पश्चात उदारवाद का प्रभाव। तो ये जो था अभी आपको बताया, ये सात पॉइंट जो हम बताए, ये सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ, जिसका रीजन ये कारण आपको हम बताए, ये कारण जो आप यानी खुद देख पा रहे हैं। सबसे पहला कारण स्टालिनवादी व्यवस्था की विफलता, जो स्टालिन का जो एक व्यवस्था था वो जो है विफल हो गया था। उसके बाद आर्थिक असंतोष यानी आर्थिक स्थिति खराब हो गया था, जिसके रीजन से इस तरह का हुआ। सेवक तंत्रीय भ्रष्टाचार, यानी वहां जो देश में क्या काफी भ्रष्टाचार हो रहा था, जिसके रीजन से इस तरह का जो है इसका क्या यानी विघटन हुआ। उसके बाद क्या योग्य नेतृत्व, यानी जो जिसको जिसके नेतृत्व में जो चल रही थी तो वो योग्य यानी लायक नहीं था, उस लायक नहीं था नेतृत्व करने का। उसके बाद इसका क्या था, नस्लीय राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है, देश के अंदर नस्लीय राष्ट्रवाद का उदय। तो ये इस तरह का सातवां पॉइंट आपको बता दिए, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन, नई विश्व व्यवस्था क्या है। देखिए नई विश्व व्यवस्था की अगर बात करें, नई विश्व व्यवस्था सोवियत संघ के विघटन के बाद अमेरिका एक मात्र महाशक्ति के रूप में विसल विश्व पटल पर यानी और अधिक शक्तिशाली के रूप में यानी ये औडित हुआ था। यानी देखिए आपको बता दें, जब 1945 का सेकेंड वर्ल्ड वार जो जैसे एंड हुआ, उसके बाद जो है क्या दो महाशक्तियों के रूप में बढ़ गया। एक क्या था यानी यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, और क्या था एक सोवियत संघ, ये दो महाशक्ति के रूप में उभरा था। उसके बाद क्या हुआ कि ये जो हुआ धीरे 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 जो है किसका यानी सोवियत संघ का जो है स्थिति खराब होने लगा और इसका पतन होने लगा, जो है वर्चस्व स्थापित हो गया था। उसके बाद क्या हुआ यानी अमेरिका धीरे धीरे जो अपना वर्चस्व स्थापित करने लगा, यानी अपना शक्ति जो है अपना शक्ति के दबाव से यानी जो है अधिकार करने लगा पूरा वर्ल्ड पर, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे यानी सोवियत संघ का पतन होने के बाद अमेरिकी वर्चस्व जिससे जिस व्यवस्था की पुष्टि करता है, इसे नई विश्व व्यवस्था के रूप में जाना गया। यानी जब उन्नीस सौ इक्यानवे का, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे जैसे यानी सोवियत संघ का पतन हो गया, उसके बाद जो है पूरा नई विश्व व्यवस्था जो है किसका हाथ में आ गया, ये पूरा यानी जो अमेरिका के हाथ में आ गया और अमेरिका की व्यवस्था पुष्टि करता है और उसी को जो है क्या है नई विश्व व्यवस्था के रूप में इसी को नाम दिया गया, नई विश्व नई विश्व व्यवस्था इसी को ही जो कहा गया। ठीक है, अमेरिका वर्चस्व जिस व्यवस्था की पुष्टि करता है, अमेरिका जैसे अपना व्यवस्था की पुष्टि करा और इसी को जो है नई विश्व व्यवस्था का नाम दिया गया। ठीक है, अब बात करते हैं क्या प्रथम नौ नंबर क्वेश्चन। ठीक है, प्रथम खाड़ी युद्ध पर एक टिप्पणी लिखिए। चलिए देखिए प्रथम खाड़ी युद्ध की बात करते हैं। देखिए प्रथम खाड़ी युद्ध अगस्त 1990 में हुआ था, ये मेन पॉइंट एकदम नोट करने वाला पॉइंट है। ठीक है, चलिए तो इराक द्वारा कुवैत पर कब्जा कर लेने के बाद अमेरिकी की अगुवाई में, देखिए कब, प्रथम खाड़ी युद्ध में यानी अगस्त 1990 90 में इराक द्वारा कुवैत पर कब्जा कर लिया। इराक ने किस पर, यानी कुवैत पर कब्जा कर लेने के बाद अमेरिकी की अगुवाई में संयुक्त राष्ट्र संघ की सहमति से इराक के विरुद्ध जो सैन्य अभियान चलाया गया, यानी किसके विरुद्ध, इराक के विरुद्ध जो है सैन्य अभियान चलाया गया, उसे प्रथम खाड़ी युद्ध कहा गया है। ठीक है, किसके नेतृत्व में, ये संयुक्त राष्ट्र संघ के नेतृत्व में जो है किसके विरुद्ध में चलाया गया था, इराक के विरुद्ध में जो है सैन्य अभियान चलाया गया था और उसी को जो है खाड़ी युद्ध कहा जाता है। ठीक है, इस युद्ध में अमेरिकी की भूमिका ने यह साफ कर दिया कि विश्व में अन्य देश अन्य देश सैन्य क्षमताओं के मामले में अमेरिका से बहुत पीछे है। यानी ये जो खाड़ी युद्ध के बाद पूरी तरह से पता चल गया कि जो है अब यानी अमेरिका का मुकाबला कोई भी कंट्री जो है नहीं कर सकता है। ये काफी मामले में जो है क्या हो गया, यानी शक्तिशाली बन गया, पैसा के मामले में, सैन्य के मामले में, मतलब हर तरह के मामले में जो है इसके कोई भी देश जो है नहीं पूछ सकता है। ये जो है ये साफ पता चल गया कब, 1990 के बाद। ठीक है, जब ये अमेरिका प्रथम खाड़ी पर, खाड़ी का प्रथम युद्ध हुआ, उसके बाद ये पूरी तरह से साफ हो गया कि अमेरिका, अमेरिका का अगेंस्ट में कोई भी देश नहीं आ सकता है। चलिए उसके बाद देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन, शॉक थेरेपी क्या थी, बहुत मेन पॉइंट है। देखिए शॉक थेरेपी की अगर बात करें तो देखिए साम्यवाद के पतन के बाद पूर्वी सोवियत संघ के गणराज्य के एक सत्तावादी समाजवादी व्यवस्था, लोकतांत्रिक पूंजीवादी व्यवस्था तक के यानी क्या थे, यानी कष्ट पर संक्रमण से होकर गुजरे। रूस, मध्य एशिया के गणराज्य और पूर्वी यूरोप के देशों में पूंजीवाद, ठीक है, पूंजीवाद, उसके बाद हाँ पूंजीवाद की ओर हाँ संक्रमण का संक्रमण का जो विशेष मॉडल अपनाया गया, विदेशी वित्तीय सहायता लेकर उदारीकरण का मार्ग अपनाया गया और इसे हम शॉक थेरेपी के नाम से जानते हैं। इसको क्या नाम से जानते हैं? शॉक थेरेपी के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं हम लोग ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में आ गया। पोलैंड के एकता आंदोलन का का उद्देश्य क्या था? देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पोलैंड के एकता आंदोलन का उद्देश्य क्या था? अगर हम लोग पोलैंड के एक समाजवादी राज्य था, पोलैंड क्या है, एक समाजवादी राज्य है, आपको पता होगा, ठीक है। वार्सा संधि का सदस्य था, यानी कौन, यानी वार्सा संधि का सदस्य कौन था, यानी पोलैंड। वह श्वेत गुट में था, किसके अंदर अंदर में था? श्वेत गुट के अंदर था। और लेक वालेसला ने वहाँ मजदूर का एक आंदोलन चलाया। कौन चलाया था? ये फिर नोट कर लेने वाली बात है, ये इंपॉर्टेंट है। लेक वाले ना वलेसा, ठीक है, वलेसा ने वह वहाँ के मजदूर का एक आंदोलन चलाया, जिसमें मांग की गई कि उनके देश की कम्युनिस्ट पार्टी रूस रूसी कम्युनिस्ट के कब्जे में नहीं होनी चाहिए। किसके अंदर नहीं होना चाहिए? रूसी कम्युनिस्ट पार्टी के अंतर्गत नहीं होनी चाहिए। साथ ही लोगों को यानी जनमत संग्रह में यह निर्णय लेना चाहिए कि वे अपने देश को वार्सा पैक्ट का सदस्य बनाए रखना चाहते हैं। कौन? अपने देश को यानी वार्सा पैक्ट का सदस्य बनाए रखना चाहते हैं, ठीक है। नहीं या नहीं ट्रेड यूनियन की स्वतंत्रता की मांग की गई। स्पष्ट यह है कि इस आंदोलन ने श्वेत संघ का श्वेत संघ के नेतृत्व को चुनौती दी। सबसे बड़ा चुनौती जो है यही जो है आंदोलन ने दिया था। और ये जो पोलैंड एकता का आंदोलन जो हुआ था, यही सबसे बड़ा इसका जो है मतलब सबसे बड़ा चुनौती किसको दिया, यानी श्वेत संघ को। तो ये देखिए इसमें जो आपको हम अभी आपको बताया कि इसमें एम वी वी आई, जो M V V I question यानी most very very important question अभी आपको कवर करवाए। तो इसमें आपको लगभग इलेवन क्वेश्चन तक यानी हम इलेवन यानी ग्यारह क्वेश्चन तक अभी आपको हम कवर करवाएँ, ठीक है, जो आपके लिए काफी अति महत्वपूर्ण है, जो इंपॉर्टेंट था उसी को जो हम लोग यानी नोट किए हैं। जो सभी एनसीईआरटी क्वेश्चन, और आपको पता है कि बोर्ड एग्जाम में सिर्फ एनसीईआरटी क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो इसीलिए हमें उम्मीद है कि आप लोग इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन जो है छोड़ने लायक नहीं है। सभी क्वेश्चन को आप लोगों को नोट कर लेना चाहिए अगर आपका 2024 में एग्जाम है, ठीक है। तो काफी आपको I hope उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा क्लास, और मेरा उम्मीद हमेशा रहता है कि आ, मेरा कोशिश रहता है हमेशा कि आपको हम सही तरीके से जो है नॉलेज प्रोवाइड कर पाएँ और बहुत सरल भाषा में आपको हम समझा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, कोई भी आपको दिक्कत अगर कोई भी डाउट आ रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, उसका नेक्स्ट क्लास में आपको उसके बारे में फिर भी चर्चा करेंगे और पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ आपको हम बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए, किसी बच्चा को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होना चाहिए, और जो बच्चे नए हैं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में अपने दोस्तों को एक बार जम करके शेयर कर देंगे, ठीक है। चलिए, उम्मीद है कि आप लोग को क्लास बहुत पसंद आया होगा। और उससे पहले आपको बता दें कि जो बच्चे अभी तक Bihar board Bihar board study app को डाउनलोड नहीं किए हैं, वो ऐप डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि इस ऐप के माध्यम से आप पेड कोर्स परचेज कर सकते हैं, जो उनतीस सौ उनतीस सौ निन्यानवे रुपया कोर्स मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में आपको मिल रहा है। और ये आपको बता दें कि कुछ दिन के लिए ही ऑफर में चल रहा है, और ये जो है पूरा उनतीस सौ निन्यानवे रुपया कोर्स मात्र ये चार सौ निन्यानवे रुपया में, इसमें आपको पाँच से छह सब्जेक्ट यानी कंप्लीट उसका सिलेबस को कंप्लीट करवाया जाएगा, साथ में उसका आपका लाइव क्लासेस होगा, डेली वीडियो लेक्चरर भी आपको दिया जाएगा, साथ में उसका notes, model paper, practice set, important question, ठीक है, वीकली टेस्ट होगा, मंथली टेस्ट, इन सारे चीज की सुविधा आपको दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको किसी प्रकार का भी अगर दिक्कत होगा तो आप हमें कॉल कर, कॉल कर सकते हैं, हमेशा आपको यानी हेल्प किया जाएगा। अगर आपका तैयारी बिल्कुल भी नहीं हो पाया है तो आप आज ही जाइए और बिहार बोर्ड स्टडी ऐप को डाउनलोड कीजिए और जाइए और लक्ष्य बैच को परचेज कीजिए, जो मात्र आपको चार सौ निन्यानवे रुपया मिल रहा है। इस तरह का आपको जो है कोर्स मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में यूट्यूब पर भी आपको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आपको डेली लाइव क्लास देने वाले हैं यहाँ से, और बहुत अलग अलग टीचर के द्वारा आपको यानी जो है प्रोवाइड किया जाएगा। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि सौरभ सर भी जो आप लोग को यानी इंग्लिश का क्लास यानी प्रोवाइड करते हैं, वो भी काफी अच्छे से समझाते होंगे आप।
तो उम्मीद है कि आपको बहुत मजा आने वाला है क्लास में। तो जो बच्चे आप लोग नए हैं और जो बच्चे अभी तक नहीं खरीदे हैं तो जाइए आप लोग खरीदिए, काफी आपको मजा आएंगे। अगर किसी प्रकार का भी अगर दिक्कत होता है तो आप हमें इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, nine one six two zero five five zero nine zero, इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए और उसके बाद आपको पूरी तरह से इसका जानकारी और भी अच्छे से दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए उम्मीद रहेगा कि आज की क्लास आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करके जम करके शेयर कर देंगे। चलिए गाइस, यहीं तक आज की क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।